हेलो क्लास, कक्षा बारहवीं के भौतिकी में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एसी परिपथ, जिसमें केवल क्या है, संधारित्र होता है। पिछले क्लास में हमने जाना था एसी परिपथ जिसमें केवल शुद्ध प्रतिरोध होता है, उसके बारे में हमने धारा का समीकरण ज्ञात किया था तथा फेजर आरेख और कला आरेख को भी क्या है, चित्रित किया था। तो आज हम लोग जानेंगे ऐसी परिपथ, एसी परिपथ मतलब अल्टरनेटिव करेंट सर्किट्स, जिसमें क्या होता है, केवल कैपेसिटेंस होता है। तो सब एक ही जैसे है, इसमें भी क्या है, सबसे पहले हम लोग मान लो एक संधारित्र सी के दोनों सिरों के मध्य एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज ए सी को जोड़ते हैं, ठीक। तो सबसे पहले चित्र बना लेंगे इसका। तो हम लोग एक संधारित्र बनाएंगे। संधारित्र का चित्र आप लोग को पता ही होगा क्योंकि हम लोग इसे पढ़ चुके हैं पिछले क्लास में, ठीक है। तो सबसे पहले मा-, मानना है कि मान लो एक संधारित्र सी जिसके दोनों सिरों के मध्य एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज ए सी को लगाया गया है तथा किसी क्षण इस प्रत्यावर्ती वोल्टेज का जो समीकरण है वह क्या है जी, वह है V is equal to V zero sine omega T, है ना। इसमें क्या है, आई धारा प्रवाहित होगी। यह क्या है, संधारित्र है। तो ठीक यहाँ तक सभी को समझ में आया। हमने कहा कि मान लो एक संधारित्र सी के दोनों सिरों के मध्य एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज ए सी को लगाया गया है तथा किसी क्षण इसका समीकरण है V is equal to V zero sine omega T, जहाँ पे वी जीरो क्या है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज का शिखर मान है तथा V क्या है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज का तात्क्षणिक मान है। अच्छा, अब उसी क्षण हम लोग संधारित्र की प्लेट को क्या है, जो आवेश प्राप्त होगा, क्यों, क्योंकि इसमें वोल्टेज लगा है तो जाहिर सी बात है संधारित्र की प्लेट को क्या है, आवेश प्राप्त होगा। तो उसी क्षण संधारित्र की प्लेट को प्राप्त आवेश यदि Q हो तो लिखते हैं उसी क्षण यदि संधारित्र के प्लेट को प्राप्त आवेश Q हो तो, Q हो तो धारिता की परिभाषा से धारिता की परिभाषा से हम लोग को पता है धारिता की परिभाषा से क्या होता है, सूत्र क्या होता है, C is equal to Q upon V। तो यहाँ पे क्या है, हमें Q का मान निकालना है, तो हम लोग लिखेंगे Q is equal to C V, ठीक है। फिर हम लोग क्या है, यहाँ पे समीकरण एक से वोल्टेज का मान को रखेंगे तो हमारे पास आएगा Q is equal to C V naught sine omega T। ये आ गया समीकरण नंबर दो। अब हम लोग को पता है किसी छड़ धारा का जो समीकरण होता है वह क्या होता है, I is equal to D Q upon D T, ठीक। किसी छड़ धारा का जो समीकरण होता है वह क्या होता है, I is equal to D Q upon D T, ठीक। यहाँ तक सभी का क्लियर है, सभी साथ साथ बनाते जाएंगे, ठीक है, ये व्यंजक को तो क्या है और अच्छे से समझ में आते जाएगा, ठीक। तो यहाँ I is equal to D Q upon D T आया, तो Q का वैल्यू हम लोग समीकरण दो से यहाँ रखेंगे तो आ जाएगा I is equal to D upon D T। Q का मान रखेंगे तो ये है C V naught sine omega T, ठीक। तो अब क्या है, साइन ओमेगा टी का हमें टी के सापेक्ष में अवकलन करना है और ये दोनों तो क्या है अचर है, तो ये तो बाहर निकल जाएंगे। तो हम एक बार और इसे लिखते हैं, सी we not क्या है अचर है, तो ये बाहर आ जाएंगे, डी अपॉन डी टी और क्या हो जाएगा साइन ओमेगा टी का समाकलन सॉरी अवकलन करना है, ठीक। तो आप लोग को पता ही होगा साइन ओमेगा टी का अवकलन करते हैं तो क्या आता है, जिन लोग को नहीं मालूम वो इधर देखिए कि d upon D T sine A T जब रहता है, ए के जगह ओमेगा की जगह हम लोग क्या है ए लिए हैं, है ना। तो क्या होता है इसका अवकलन, ये हो जाता है डी अपॉन सॉरी यहाँ देखते हैं इसका अवकलन करने पर ये साइन का क्या होगा, साइन का हो जाता है कॉस cos A T. अब उसके बाद इसका अवकलन करते हैं तो ए क्या है, अचर है तो वो बाहर आ जाता है और टी का d t upon d t cancel हो जाता है। तो इस प्रकार हमारे पास आता है अवकलन करने पर ए कॉस ए टी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ओमेगा कॉस ओमेगा टी, ठीक। यहाँ पे साइन ओमेगा टी का अवकलन करेंगे तो क्या आ जाएगा, ओमेगा कॉस ओमेगा टी। अच्छा, तो हम लोग ये वैल्यू यहाँ पे रख लेंगे, आ जाएगा हमारे पास सी we not, इसका मान आ जाएगा ओमेगा कॉस ओमेगा टी, ठीक है जी। तो अब हम लोग क्या है, इतना को क्या है एक कांस्टेंट मान लेते हैं। तो हमारे पास आएगा I is equal to I naught cos omega t, जहाँ पे हम लोगों ने क्या है माना है, हमने माना है क्या, हमने माना कि जो आई नॉट का जो वैल्यू आया है वह आया है सी we not और ओमेगा सी, ठीक। तो इस प्रकार यह क्या हो जाएगा, यह है धारा का शिखर मान, आपको पता ही है धारा का शिखर मान। तो देखिए यहाँ पे क्या है, समीकरण एक और समीकरण दो को देखिए, है ना, दोनों में क्या है, जो समीकरण है वह क्या है, साइन थीटा के फॉर्म में है, है ना। तो और हमारे पास आया जो ये समीकरण नंबर तीन, धारा का जो समीकरण आया है वह क्या है, कॉस के फॉर्म में है। यहाँ देखिए यह जो आया है समीकरण नंबर तीन वह क्या है, कॉस के फॉर्म में है। तो इसे भी हमें क्या है, साइन के रूप में लिखना है। तो हम सभी को मालूम है कैसे लिखा जाता है, इसे कैसे लिखा जाता है, हम लोग लिख सकते हैं I is equal to I zero sine omega t plus pi by two, या साइन नाइन्टी प्लस थीटा का क्या होता है, कॉस थीटा होता है। तो इसे मान लेते हैं समीकरण नंबर तीन। अब समीकरण एक और समीकरण तीन दोनों के कला का अंतर लेंगे तो समीकरण एक व तीन से क्या है, धारा और वोल्टेज के कला में अंतर निकालेंगे, है ना। धारा व वोल्टेज धारा और वोल्टेज के मध्य क्या है, कला में हम लोग अंतर निकालेंगे। कला में अंतर तो क्या आ जाएगा हमारे पास, हमारे पास आ जाएगा समीकरण एक में क्या क्या समीकरण है, समीकरण एक में का समी में कला का समीकरण है, तो हम लोग बड़ा में छोटा को घटाएंगे तो ये हो जाएगा ओमेगा टी, क्योंकि घटाने का फॉर्मूला यही होता है pi by two minus omega T. तो omega T omega T cancel out हो जाएगा, हमारे पास आएगा पाई बाई टू। ठीक है, तो इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि एसी परिपथ में प्रत्यावर्ती जो धारा है वह क्या है, देख के ही पता चल रहा है कि यह प्रत्यावर्ती धारा क्या है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज से 90 अंश क्या है, अग्रगामी है। तो हम लोग यहाँ पे निष्कर्ष लिख सकते हैं, अतः प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती वोल्टेज से वोल्टेज से 90 अंश या पाई बाई टू से अग्रगामी अग्रगामी है। तो इसका चित्र बनाएंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा कुछ इस तरह से। ये क्या है, टी प्रदर्शित करता है। मान लीजिए ये प्रत्यावर्ती वोल्टेज का यह समीकरण है, है ना, तो प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण कुछ इस प्रकार से होगा। ये क्या है, प्रत्यावर्ती धारा आई है और ये है क्या है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज भी। तो इसमें पहले अधिकतम कौन हो रहा है, प्रत्यावर्ती धारा। तो हम लोग कह सकते हैं कि प्रत्यावर्ती धारा क्या है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज से अग्रगामी है। और कितना अग्रगामी है, तो पाई बाई टू अंश क्या है, वो अग्रगामी है, है ना। तो इसको हम लोग इसका फेजर आरेख बनाएंगे तो यह क्या हो जाएगा, फेजर आरेख बनाएंगे तो इस प्रकार से यह क्या हो जाएगा, मध्य बिंदु O और यह एक्स अक्ष, ये हो जाता है वाई अक्ष। मान लीजिए प्रत्यावर्ती वोल्टेज का समीकरण ये है we zero, तो इससे क्या है 90 अंश इससे आगे है, तो यह क्या हो जाएगा 90 अंश यहाँ से मतलब 90 अंश देखें तो इसका क्या है, परपेंडिकुलर, इसका लंबवत रहेगा ये वाली रेखा का, है ना। तो ये हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। दोनों के मध्य में जो कोण बनेगा वह कितना बनेगा, वह बनेगा पाई बाई टू, है ना। पाई बाई टू अंश कोण बनेगा। ये ऐसे लिख देता हूँ, ये क्या है, पाई बाई टू है, कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो ये हो गया धारा आई जीरो का समीकरण और ये हो गया वोल्टेज V का। अब इसमें लंबा पात भी डालते हैं तो ये कुछ इस प्रकार से आएगा, ठीक। ये आई और ये V, तो और यहाँ पे जो कोणीय वेग होता है ओमेगा टी, ठीक। ये क्या आ गया आपका फेजर आरेख, फेजर आरेख। अब हम लोग बनाएंगे कला आरेख। तो कला आरेख में क्या है, वह कितना अंश अग्रगामी है, धारा, धारा मान लीजिए एक्स अक्ष वाई अक्ष, ये एक्स अक्ष है, इसमें वोल्टेज V प्रदर्शित करते हैं तो 90 अंश क्या है, अग्रगामी है। तो ये हो जाए, ये, ये प्रदर्शित करेगा आप हमारा धारा आई का समीकरण, ठीक। अर्थात वोल्टेज V not क्या है, धारा आई जीरो से क्या है, 90 अंश पश्चगामी है, या धारा आई क्या है, वोल्टेज से अग्रगामी है, कितना, 90 अंश, ठीक। तो ये हो गया कला आरेख। अब एक बात यहाँ पे और जान लेनी है कि जो वैल्यू हमारे पास आया है, जो शिखर मान हम लोग माने हैं, इसमें थोड़ी और चर्चा करते हैं। एग्ज़ाम में तो बस इतना ही बनाना है, आप अगर पूछा जाए आगे इससे तब इसे बताना है, ठीक है। यहाँ से कुछ क्वेश्चन पूछा जाए तो देखिए हम लोग इसे लिख सकते हैं समीकरण को I zero is equal to जो पहले दिया है सी ओमेगा we not ऐसा दिया है, ठीक। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं I zero is equal to V zero upon one upon omega C, omega C ऐसे भी लिख सकते हैं। इसको इधर पक्षांतर करें या इसको इधर पक्षांतर करें तो ये आ जाएगा one upon omega C is equal to V zero upon I zero. यहाँ तक सभी को क्लियर है? सभी को क्लियर है यहाँ तक? अच्छा, तो हम लोग को पता है ओम के नियम से क्या होता है, V upon I is equal to कितना होता है, आर। तो इस समीकरण से इसकी तुलना करने पर हमारे पास जो आर का मान आ जाएगा वह आ जाएगा वन अपॉन ओमेगा सी। तो इसे क्या कहते हैं, वन अपॉन जो ओमेगा सी आया है उसे क्या कहते हैं, परिपथ का प्रभावी प्रतिरोध होगा। तो इसे क्या कह, चूंकि इसमें धारिता है तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिघात कहते हैं। यह आ गया हमारा क्या, परिपथ का, परिपथ का प्रतिघात, ठीक है। यह आ गया परिपथ का प्रतिघात, जिसे किससे दर्शाते हैं, प्रतिघात को, प्रतिघात को किससे दर्शाते हैं, याद करिए हम लोग प्रतिघात को x से दर्शाते हैं, ठीक। तो x C is equal to आ गया वन अपॉन ओमेगा सी, है ना। तो ओमेगा का वैल्यू होता है, ओमेगा का वैल्यू होता है टू पाई म्यू, ठीक है। तो ये वैल्यू रखने पर हमारे पास आएगा one upon two pi mu C. तो यहाँ से स्पष्ट हो रहा है कि जो आवृत्ति है और संधारित्र की धारिता है दोनों क्या है, एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती है, ठीक। क्योंकि हम यहाँ से पता चल रहा है v is equal to V व्युत्क्रमानुपाती वन अपान सी, ये v को इधर ले आएंगे तो इस प्रकार से समीकरण बन जाएगा, है ना, v अनुक्रमानुपाती वन अपान सी। तो इससे पता चल रहा है कि जो जो हम लोग संधारित्र का मान बढ़ाते जाएंगे त्यों त्यों क्या है, क्या है, त्यों त्यों उसकी आवृत्ति की मान कम होती जाएगी। प्रत्यावर्ती धारा की जो आवृत्ति है वह क्या है, कम होती जाएगी। तो इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि दिष्ट धारा के लिए प्रतिघात क्या हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। कैसे में, क्योंकि अनंत क्यों होगा, क्योंकि दिष्ट धारा के लिए ओमेगा का जो मान होता है वह जीरो होता है और v का मान क्या होता है, जीरो होता है, दोनों जीरो होता है। तो ये वैल्यू यहाँ पे रखेंगे तो x C is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन जीरो, तो जो क्या होता है, अनंत होता है, ठीक। तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि जो दिष्ट धारा के लिए धारिता प्रतिघात का मान अनंत होता है। दिष्ट धारा के लिए धारिता प्रतिघात अनंत होता है, है ना। तो संधारित्र केवल प्रत्यावर्ती धारा को ही अपने में से बहने देती है और दिष्ट धारा को क्या है, अपने से बहने नहीं देती, क्योंकि उसकी जो प्रतिघात है अर्थात अवरोध करने की शक्ति वह क्या है, अनंत होती है। तो हम लोग कह सकते हैं कि दिष्ट धा-, प्रत्यावर्ती धारा ही संधारित्र से बहती है। अतः प्रत्यावर्ती धारा ही संधारित्र से, संधारित्र से बहती है, बहती है। ठीक है, समझ में आया? हमने कुछ नहीं किया है, इसको रिवाइज करेंगे विद्यार्थी तो क्या है, अच्छे से और समझ में आएगा। ठीक, अच्छा, अब हम लोग देखते हैं एसी परिपथ जिसमें प्रेरकत्व हो। ठीक, ये तीसरा नंबर का है। तो एसी परिपथ जिसमें प्रेरकत्व हो, तो इसमें भी क्या है, सेम उसी तरह जैसा पिछला हमने किया था। मान लो एक प्रेरक कुंडली एल के मध्य एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज ए सी लगाया गया है तथा किसी क्षण इसका समीकरण है V is equal to V naught sine omega T, है ना। तो सबसे पहले चित्र में हम लोग क्या है, एक प्रेरक कुंडली बना लेंगे। एक प्रेरक कुंडली जिसके सिरों के मध्य क्या है, एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज को क्या है, जोड़ देंगे। ठीक है, यह क्या है, एक प्रेरक कुंडली है। ठीक, और यह क्या है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज, प्रेरक कुंडली एल। ठीक, और प्रत्यावर्ती वोल्टेज ए सी। किसी क्षण इसका समीकरण क्या है, V is equal to V zero sine omega T है, है ना। ठीक, यहाँ तक सभी का क्लियर है। इसमें क्या है, आई धारा बहेगी, वोल्टेज लगाए हैं तो जरूर बहेगी। अब क्या है, परिपथ में किसी क्षण आई धारा बहने पर, परिपथ में धारा आई प्रवाहित होने पर क्या होगा, धारा प्रवाहित होने पर वोल्टेज लगा है तो क्या होगा, समीकरण हम लोग प्रदर्शित कर सकते हैं। धारा आई प्रवाहित होने पर क्या होगा, voltage is equal to V is equal to होता है L into D I upon D T. ये फॉर्मूला याद कीजिए। वहाँ पे क्या होता था, ई होता था, तो यहाँ पे हम लोग लिखे हैं वी, है ना, जब हम लोग स्वप्रेरण पढ़ रहे थे। ठीक, तो यहाँ से आप हम लोग निकाल सकते हैं V upon L is equal to D I upon D T, ऐसा लिख सकते हैं। अब हमें डी आई का मान चाहिए तो हम लोग D I is equal to D T को इधर पक्षांतर करेंगे तो ये हो जाएगा V upon L into D T. यहाँ तक सभी को क्लियर है? देखिए ध्यान से, हमने क्या किया है, हमने एल को इधर पक्षांतर किया, फिर उसके बाद डी टी को इधर गुणा कर दिया है, है ना। तो डी आई का मान आ गया V upon L into D T. तो हम लोग v का मान यहाँ से इसमें रखेंगे, समीकरण नंबर दो मान लेते हैं, और तो हमारे पास आएगा D I is equal to V का मान रखने पर V naught sine omega T into L into D T आ गया। अब क्या है, दोनों पक्षों में हम लोग समाकलन कर देंगे। दोनों पक्ष में समाकलन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा डी आई का समाकलन होगा तो आई आ जाएगा, I is equal to समाकलन करेंगे साइन थीटा का तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले अचर है वो सब क्या हो जाएंगे, बाहर निकल आएंगे। तो अचर बाहर निकल आएंगे तो ये हो जाएगा we zero upon L, और साइन ओमेगा टी का समाकलन क्या होता है, मतलब साइन ए टी अगर डी टी समाकलन दिया है तो इसका होता है माइनस कॉस ए टी, यहाँ अच्छे से नहीं दिख रहा है, मैं नीचे में लिखता हूँ, minus cos A T upon A, ठीक। तो ऐसे ही यहाँ पे आएगा तो ये हो जाएगा minus cos omega T upon omega, ठीक, इतना आएगा। तो हम लोग यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं माइनस, देखिए तो ये हो जाएगा I is equal to हो जाएगा minus V zero upon L omega cos omega T, ठीक है। तो अब समीकरण एक और समीकरण दो से क्या है, हम लोग कंपेयर करेंगे तो जो वोल्टेज का जो समीकरण है वह साइन थीटा के फॉर्म में है, तो इसे भी हम लोग साइन थीटा में लिखेंगे। तो हमारे पास सूत्र है I is equal to V zero upon W L, है ना, ये हो जाएगा Sine omega t minus pi by two, ठीक है, क्योंकि माइनस है तो साइन नाइन्टी माइनस थीटा है ना। तो यहाँ देखिए अब इसको हम लोग लिख सकते हैं I is equal to I zero sine omega t minus pi by two, ठीक है। हमने माना I zero is equal to क्या होता है, omega upon V naught upon V L, है ना। यह क्या हो गया, धारा का शिखर मान, ठीक। तो इस प्रकार हम लोग यहाँ से देख के कह सकते हैं कि प्रत्यावर्ती वोल्टेज में, प्रत्यावर्ती वोल्टेज परिपथ में जिसमें केवल शुद्ध प्रेरकत्व है, में प्रत्यावर्ती वोल्टेज प्रत्यावर्ती धारा से 90 अंश अग्रगामी है, क्यों या प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती वोल्टेज से 90 अंश क्या है, पश्चगामी है। तो हम लोग लिख सकते हैं कला में अंतर प्रत्यावर्ती वोल्टेज अगर निकालना ही चाहे तो प्रत्यावर्ती वोल्टेज व प्रत्यावर्ती धारा के मध्य कला में अंतर, तो क्या आएगा, omega t minus omega t minus pi by two. तो इस प्रकार हमारे पास आ जाएगा पाई बाई टू, है ना। तो इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि प्रत्यावर्ती वोल्टेज, प्रत्यावर्ती वोल्टेज प्रत्यावर्ती धारा से अग्रगामी है, 90 अंश अग्रगामी है। तो इसका चित्र बनेगा, वह कैसे बनेगा, यदि यह क्या है, प्रत्यावर्ती धारा आई का समीकरण है तो प्रत्यावर्ती वोल्टेज कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। यह क्या हो जाएगा, प्रत्यावर्ती वोल्टेज।
ठीक। और फेजर आरेख बनाना, बनाएं तो इसका बनेगा ये ओ बिंदु है ना, वोल्टेज का समीकरण, वोल्टेज we not इधर प्रदर्शित कर रहा है तो इससे क्या है नब्बे अंश पीछे है ना, तो ये बन जाएगा धारा का समीकरण इधर, यह क्या है नब्बे अंश, ठीक है। और लंब पात डालें तो यह आएगा ये वी और यह आएगा ये आई जीरो है तो ये आई, ठीक। ये हो गया फेजर आरेख, फेजर आरेख। और कला आरेख भी इसी प्रकार क्या है, यदि एक्स अक्ष में, यदि एक्स अक्ष में क्या है वी जीरो बढ़ रहा है तो इससे नब्बे अंश पीछे, तो ये हो जाएगा आई जीरो, ठीक, मध्य बिंदु ओ। यहाँ तक सभी का समझ में आया। ये हो जाएगा कला आरेख। अब जैसा संधारित्र में किए थे ठीक उसी प्रकार हम लोग इसकी प्रतिघात निकालें तो आएगा, देखिए V zero upon I zero is equal to omega L आएगा, है ना। तो हम ओम की तुलना करने पर यहाँ से हमारे पास प्रतिघात का मान आ जाएगा X L is equal to omega L, है ना। तो ओमेगा के वैल्यू रखने पर आएगा X L is equal to X L is equal to omega का वैल्यू होता है two pi mu, two pi mu into L. तो इस प्रकार यहाँ से स्पष्ट है कि प्रेरण प्रतिघात आवृत्ति और स्वप्रेरकत्व दोनों के क्या है अनुक्रमानुपाती होता है। इस प्रकार प्रत्यावर्ती धारा में जो जो आवृत्ति बढ़ती जाती है उसका प्रतिघात भी क्या होगा बढ़ता जाएगा, और जैसे जैसे प्रतिघात का मान प्रेरण कुंडली का स्वप्रेरकत्व का मान बढ़ेगा वैसे वैसे प्रतिघात का मान बढ़ेगा। इस प्रकार के धारा के लिए क्या है प्रेरण प्रतिघात शून्य होता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि दिष्ट धारा के लिए, दिष्ट धारा के लिए ओमेगा का वैल्यू जीरो होता है, है ना। दिष्ट धारा के लिए omega is equal to zero, तो तो प्रतिघात क्या होगा? प्रतिघात क्या होगा? शून्य होगा। ठीक, तो इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि दिष्ट धारा के मार्ग में क्या है, स्वप्रेरकत्व कोई जो अवरोध है वह उत्पन्न नहीं करता, अर्थात स्वप्रेरकत्व स्वप्रेरण कुंडली में जो है दिष्ट धारा प्रवाहित हो सकती है। अच्छा, तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।